हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है क्रिस्टल ऑल के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो हम बात कर रहे थे संधि के ऊपर, जिसमें हम संधि के तीन प्रकार पढ़ चुके थे और उसमें हम पहले प्रकार की यानी कि स्वर संधि के ऊपर बात कर चुके थे। अब हम व्यंजन संधि के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले आपके मन में आएगा कि व्यंजन संधि क्या है।
अरे यार हो जाने देते यार।
तो व्यंजन वर्ण के साथ स्वर वर्ण, स्वर वर्ण या व्यंजन वर्ण अथवा स्वर वर्ण के साथ व्यंजन वर्ण के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, ठीक है, <coughs> उसे व्यंजन संधि कहते हैं। तो जब स्वर के साथ व्यंजन या फिर व्यंजन के साथ स्वर, ठीक है, या फिर व्यंजन के साथ व्यंजन, इस तरह से मिलेगा तो व्यंजन संधि का जो उसमें चेंजेस आएगा, संधि होगा, उसको व्यंजन संधि कहते हैं। उदाहरण के लिए देख लीजिए, दिक जो रंबर दिगंबर, ठीक है, यहाँ क्या है कि क और अ के बीच संधि हुआ है और इससे क्या बन गया, इससे ग बन गया, नया वर्ण ग बना, ठीक है। तो इसमें क्या होते हैं कि व्यंजन संधि में तेरह नियम होते हैं। व्यंजन संधि में तेरह नियम होते हैं जो कि आगे बात कर, अभी बात करेंगे हम लोग। पहला नियम क्या कहता है कि जब किसी वर्ग के, तो वर्ग में क्या होता है कि क वर्ग, च वर्ग, क वर्ग में कौन सा कौन सा वर्ण आएगा, और क वर्ग के बाद क से अंग तक, ठीक है, मतलब कि पांच वर्ण एक वर्ग में होते हैं। तो किसी वर्ग के पहले वर्ण क च ट पर मिलन का मिलन किसी वर्ग के तीसरे या चौथे वर्ण से, ठीक है, हो तो य र ल व ह से हो या फिर य र ल व ह से हो तो उसके स्थान पर क्या बन जाता है, तीसरा वर्ण बन जाता है। तो क के स्थान पर ग, च को ज, क को च, ठीक है, च को ज, ट को ड, त को द, प को ब में बदल दिया जाता है, ठीक है। तो इसके उदाहरण को देखते हैं। तो क को ग बदलने में क्या है कि दिक जोड़ अंबर करेंगे तो दिगंबर बन जाता है। उसी तरह वाक जोड़ ईस करेंगे तो वागीश बन जाएगा। ट को जब ड में बदलेंगे तो सट जोड़ आनंद षडानंद बन जाएगा। सट जोड़ यंत्र षड्यंत्र बन जाएगा, ठीक है। यहाँ का ट क्या होगा, ड में बदल गया। इसी तरह त को जब द में बदलेंगे तो तत् जोड़ उपरांत, ठीक है, तो तदुपरांत हो गया। उत जोड़ घाटन उद्घाटन, त के स्थान पर द आ गया, ठीक है। जगत जोड़ अम्बा जगदम्बा, ठीक है। प को ब में बदलने के लिए क्या करते हैं कि अप जोड़ द करते हैं तो इसके क्या बन गया, अब्द बनता है, या फिर अप जोड़ ज तो अब्ज बनता है, ठीक है। अब इसमें दूसरे नियम के ऊपर बात करते हैं। तो यदि किसी वर्ग के पहले वर्ण का मिलन, ठीक है, म वर्ण के साथ हो तो वह नीचे गए उदाहरण के अनुसार बदलता है। तो क को अंगा में बदल देते हैं, जैसे कि वाक जोड़ मय, ठीक है, क के बाद म आया तो अंगा हो जाएगा, ठीक है। <coughs> क दिक जोड़ मंडल तो दिंकमय, ठीक है, दिक मंडल। स को न में, ट को न में बदल देंगे, जैसे कि सट जोड़ मास तो सन्मास हो जाएगा, ठीक है। सट जोड़ मूर्ति सन्मूर्ति।
इसी तरह क्या करते हैं कि त को न में बदल देते हैं, पहला के स्थान पर क्या हो जाता है, पांचवा हो जाता है। तो उत जोड़ नति उन्नति हो गया, जगत जोड़ नाथ जगन्नाथ हो गया, ठीक है। और प को जब म में बदलेंगे, प के जगह पर पांचवा आएगा, तो अप जोड़ मैं अपमय, ठीक है। अब तीसरे नियम के ऊपर बात करते हैं, जब त का मिलन क घ द प म य र या किसी अन्य स्वर से हो तो द बन जाता है, ठीक है। उसके अगर म के साथ क से म तक किसी भी वर्ण के मिलन पर म की जगह पर मिलन वाला वर्ण बन जाता है। तो इसको उदाहरण से समझेंगे हम लोग कि म के साथ अगर क ख ग घ अंग मिलता है तो क्या बनता है वो, जैसे उदाहरण से देखिएगा, समजोड़ कल्प तो संकल्प, ठीक है, क्या हो गया कि अनुस्वार हो गया। समजोड़ संख्या, संख्या, ठीक है, संख्या म, म के साथ च छ ज झ य मिले तो क्या बनेगा, सम जोड़ चय, ठीक है, तो संचय अनुस्वार बदल देगा। किम जोड़ चित किंचित, ठीक है। म के साथ अगर उसी तरह ट ठ ड ढ न मिले तो क्या, जैसे कि देखिए दम जोड़ ड तो दंड हो गया, ठीक है। हम्म, और खम जोड़ ट ड तो खंड हो गया। इसी तरह से आगे देखते हैं, म धन त, ठीक है, म, म में त थ द ध न आए तो क्या होगा, समजोड़ तोष, इसमें भी संतोष हो जाएगा, अनुस्वार आ जाएगा, या फिर न आधा न हो जाएगा, ठीक है। और प के म के साथ अगर प फ ब भ म आए तो समजोड़ पूर्ण संपूर्ण, इसमें भी आधा उस वर्ण का हो जाएगा या फिर अनुस्वार हो जाएगा। त उसी तरह त के साथ ग ध ब न मतलब इस तरह से आए और अलावा तो क्या होगा कि उसी उसमें जो है त के स्थान पर द हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा। सत जोड़ भावना सद्भावना, जगत जोड़ीश जगदीश, पहला के स्थान पर तीसरा। अब देखिए, अब त होने पर च या छ होने पर त, अगर त है, ठीक है, उसके जगह पर क्या होगा, च या छ होगा तो वो च हो जाएगा। अगर ज या झ होने पर ज हो जाता है, ठीक है, ढ त या ढ होने पर ट हो जाता है। इसके उदाहरण से आप ज़्यादा समझ में आएगा। उदाहरण के लिए देखिए, म जोड़ या, ठीक है, या अलावा स पूरा आएगा तो समझो रचना संरचना, ठीक है, समझो लग्न संलग्न, इस तरह से ये हो जाएगा। अब अगले नियम के ऊपर देखते हैं, जब त का मिलन अगर स से होता है तो त को च और स को छ में बदल दिया जाता है। उदाहरण के लिए देखिए, उच्चारण है, उत जोड़ चारण, ठीक है, तो क्या बन गया, उत जोड़ चारण से त के जगह पर च हो गया, क्या लिखा गया, त के स्थान पर च हो जाता है, ठीक है। शरत जोड़ चंद्र, ठीक है, तो शरत चंद्र हो गया, त के जगह पर त, और उसी तरह त और स का होता है तो क्या होता है कि च हो जाता है। उत जोड़ श्वास तो उच्च श्वास, ठीक है, तो स के स्थान पर क्या होगा, त के स्थान पर तो च हो गया, स के स्थान पर क्या होगा, छ हो जाएगा। तो उत जोड़ शिष्ट उच्छिष्ट।
अब अगला नियम देखते हैं, जब त का मिलन ह से हो, ठीक है, तो त को द तथा ह को ध में बदल जाता है। तो त को क्या होगा, त को द में और ह को ध में बदल देते हैं। जैसे कि सत जोड़ जन, ठीक है, तो सत जोड़ जन सज्जन हो गया, ठीक है। जगत जोड़ जीवन जग जीवन, त जोड़ ह में होगा तो क्या होगा कि ध हो जाएगा। उद जोड़ धार, उत जोड़ धार उद्धार, उत जोड़ हरण उद्धरण। उसी तरह अब देखिए स्वर के बाद अगर छ वर्ण आता है तो छ से पहले च वर्ण बदल जाता है। इसका उदाहरण देखिए, तट जोड़ टीका टट्टिका, त को त को क्या हो जाएगा, ट हो जाएगा आदेश। उसी के आगे देखिए, अगर म के बाद क से लेकर म तक कोई व्यंजन हो तो म का अनुस्वार बदल दिया जाता है, ठीक है, तो म अनुस्वार हो जाएगा। या फिर त या द के बाद जब ल का मिलन होता है तो त या द की जगह पर ल बन जाता है। तो उत जो लाश, ठीक है, तो उल्लास, तत् जो लीन तल्लीन। अब इसी तरह म के म के साथ क च ब इसी तरह कोई भी व्यंजन मिलता है क्या बनेगा, अनुस्वार बनेगा। किम जोड़ चित किंचित, किम जोड़ कर किंक, ठीक है। अब म के बाद म का द्वित्व हो जाता है। म या द के बाद ह के मिलन पर त या द के स्थान पर द, ठीक है, ह की जगह पर ध बन जाता है। यानी कि पहले जो नियम लगता था पहले के स्थान पर तीसरा वाला, ये सब जगह लग रहा है। त के जगह पर क्या हो जाएगा कि उद्धार, ठीक है, उत जोड़ हार, तो त के स्थान पर क्या हो गया, ध हो गया। देखिए त का त या द के स्थान पर ह के मिलन से त या द की जगह पर द, ठीक है, आधा द और ह की जगह पर ह बन जाता है। तो उत इसके जगह पर त के जगह पर क्या हो गया, द बन गया, ठीक है, ह के जगह पर धा, ठीक है, तो उद्धार बन गया। म जोड़ म से क्या बना, सम जोड़ मति सम्मति, ये तो सिंपल रूल है। अब इसी तरह म के बाद यारा लवा स कोई व्यंजन आता है तो म का अनुस्वार हो जाता है, ठीक है, ये पहले बात कर चुके थे। अब त या द के बाद स के मिलन पर त या द की जगह त च या छ स तलाबे स की जगह पर छ बन जाता है, ये भी बात कर चुके हैं। <coughs> उदाहरण से देखेंगे, सम जोड़ योग, ठीक है, संयोग, सम जोड़ रक्षण संरक्षण। अब आगे देखिए, अगर री र स के परे रहता है तो न का न हो जाता है, और चवर्ग जो है टवर्ग तवर्ग स और स का व्यवधान हो जाने पर न का न हो जाता है, ठीक है। तो जैसे कि देखिए आज और छादन, ठीक है, तो यहाँ पे आज नया आगम हो गया च वर्ण का। अनुजोड़ छेद, ठीक है, तो यहाँ नया आगम किसका हो गया, च का। इस तरह से नियम के अनुसार यहाँ पे छ का आगम हो गया।
जब म के बाद य र ल व स कोई भी व्यंजन आता है तो म का अनुस्वार हो जाता है, ये बात कर चुके हैं। एक मिनट, हाँ, यदि स से पहले आ आ कोई भिन्न स्वर आए तो स को स बना दिया जाता है, जैसे कि वी जोड़ सम, ठीक है, तो यह विषम बन गया। अभी जोड़ सिकती तो अभिसिक्ति। भ और स के उदाहरण में देखें तो अभी जोड़ सेक, ठीक है, तो अभिषेक बन जाता है। यहाँ क्या हो जाएगी कि जो दंत स है उसको क्या किया जाता है, मूर्धन्य स कर दिया जाता है। नी जोड़ सिद्ध, निषिद्ध। हाँ, यदि किसी शब्द में र या र, ठीक है, स के बाद मिलने वाला शब्द कहीं भी न हो, उसके बीच में कोई भी स्वर क ख ग कोई भी स्वर आता है तो संधि पर न के स्थान पर बड़ा न हो जाता है, ठीक, मतलब कि छोटे न के स्थान पर बड़े न हो जाता है। इसके लिए देखें कि राम जोड़ अयन, ठीक है, तो राम आयन, यहाँ संधि होकर अ जोड़ अ आ हो गया और न के स्थान पर बड़ी न आदेश होगा। परी जोड़ नाम, ठीक है, तो यह तो पहले के पूर्व सूत्र के अनुसार होगा, लेकिन म के स्थान पर ये जो न है छोटी न, उसके स्थान पर बड़ी न आदेश होगा। अब इसी तरह हमारा जो क्या है कि व्यंजन संधि समाप्त हुआ, इस पर हम एमसीक्यू करेंगे तब आपको मतलब ज़्यादा क्लियर होगा। और संधि में क्या है कि आप जितना प्रैक्टिस करिएगा उतना ज़्यादा फायदा करेगा। आगे हम बात करेंगे विसर्ग संधि के ऊपर।